देखिए, हर व्यक्ति अपना जीवन यापन करने के लिए धनार्जन करता है, नौकरी करता है, व्यापार करता है। अगर आप नौकरी के सेक्टर में हैं तो नौकरी में रहते हुए वेतन की बढ़ोतरी के लिए आप सुबह के समय स्नान करके साफ कपड़े पहन लीजिए। बरगद के पेड़ की जड़ को आप गंगा जल से शुद्ध करके एक प्लेट में रखेंगे और इस पर आप शुद्ध हल्दी का तिलक करेंगे। फिर अपने ईष्ट का, अपने कुलगुरु का, अपने पितरों का ध्यान करें। अब आपको एक स्फटिक या शुद्ध लाल चंदन की माला लेनी है। महामंत्र आपको दे रहे हैं, उसे आप नोट करिए। ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय नमः। इस मंत्र का विषम संख्या में यानी कि एक या तीन की माला में आपको जाप करना है। जब आपका यह जाप पूर्ण हो जाए तो जाप के बाद बरगद के इस पेड़ की जड़ को आप पीले धागे से लपेटकर अपने पर्स या पॉकेट में रखिए। मित्रों, आज है तीस अप्रैल, आज ही के दिन इस उपाय को करिए। jyotish guru को लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा। अब वो दूसरा महा उपाय आपके साथ साझा करते हैं जो आपके वेतन में, आपकी सैलरी में बढ़ोतरी कर सकता है। देखिए, उत्तर दिशा देवी लक्ष्मी की कुबेर की दिशा होती है। अपने घर की उत्तर दिशा में किसी भी लाल आसन पर आप बैठें, क्योंकि देवी लक्ष्मी को लाल रंग बेहद प्रिय है। देवी लक्ष्मी के सामने गाय के घी का एक चौमुखा दीपक आप प्रज्वलित करें। उन्हें लाल गुलाब के फूल और एक कमल का पुष्प अर्पित करें। इसके साथ ही पंचमेवा और पंचफल का भोग भी आप देवी लक्ष्मी को लगाएंगे। सबसे पहले भगवान गणेश का ध्यान करें और वहीं पर यानी कि देवी लक्ष्मी के सामने बैठकर भगवान विष्णु के एक सौ आठ नामों का आपको जाप करना है। जब आपका जाप कंप्लीट हो जाए तो मेवा और यह फल जरूरतमंद लोगों में, बच्चों में बांट दें। आप देखिए आपके धन में बढ़ोतरी होगी। अब वो तीसरा अचूक और सिद्ध महा उपाय आपको देते हैं जिसको अपनाने से बहुत लोगों को फायदा हुआ है, आप भी फायदा उठाइए। आज के दिन शुद्ध चांदी के बर्तन में या किसी पात्र में आप साबूदाने की खीर बनाकर रखिए। साबूदाने की खीर नहीं बना पा रहे हैं तो सफेद मिष्ठान रख लीजिए। लाल गुलाब के साथ यह सामग्री, यह मिष्ठान आप देवी लक्ष्मी के सामने रखिए। अपने राइट हैंड में थोड़ा सा जल लीजिए। अपने मन की कामना को भगवान विष्णु का ध्यान करके तीन बार दोहराइए।
दाएं हाथ में दो कमल के पुष्प लेकर आप आसन पर बैठ जाएंगे और उच्च स्वर में श्री सूक्तम का आपको पाठ करना है। पाठ के बाद यह दोनों कमल आप देवी लक्ष्मी और भगवान नारायण को अर्पित करेंगे और साबूदाने की खीर का भोग उनको अर्पित करने के बाद छोटी कन्याओं को खिलाइए, उनको बांट दीजिए। मित्रों, यकीन मानिएगा, यह छोटा सा उपाय हर तरीके से आपके धन में वृद्धि करेगा। आप नौकरी में अगर आप अप्रेजल चाहते हैं बहुत अच्छा हो तो ये छोटा सा उपाय करिएगा, देवी की कृपा होगी, आपका कार्य सिद्ध होगा।